नमस्कार, आप सभी का अगेंस्ट CORRUPTION 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे कि किसी भी शिकायतवाद में लोक सूचना पदाधिकारी के द्वारा यदि वांछित सूचना प्रदान नहीं की जाती है या सूचनाओं को दबाने का कार्य किया जाता है और उनके खिलाफ यदि शिकायतवाद दायर की जाती है तो आप किस प्रकार अपने शिकायतवाद में अपनी सुनवाई में अपना प्रतिवेदन देते हुए अपना पक्ष रखेंगे। मैंने यहाँ पुलिस अधीक्षक के खिलाफ एक शिकायतवाद दायर किया था, जिसमें उन्होंने मुझे वांछित सूचना प्रदान नहीं की थी। इसी संबंध में मैंने एक राज्य मुख्य सूचना आयुक्त के समक्ष शिकायतवाद दायर किया है, जिसमें सुनवाई होने वाली है। तो चलिए आप लोग भी इस तरह के वीडियो से जानकारी प्राप्त करने के लिए अवश्य इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन दबाकर ऑल पर भी क्लिक अवश्य कर लें तथा इसे इतना शेयर करें कि हर किसी को आसानी से इसकी जानकारी हो सके और वे अपना प्रतिवेदन खुद ही हाथ से या टाइप करा के लिखकर आयोग में जमा करवा सकें। चलिए देखेंगे कैसे लिखेंगे। सत्यमेव जयते सेवा में श्रीमान राज्य मुख्य सूचना आयुक्त सूचना भवन पटना 15, यह मैं बिहार राज्य से संबंधित सूचना भवन में सूचना आयुक्त सूचना आयोग का कार्यालय है, इसलिए मैंने यहाँ का पता दिया है। आप अपने अपने आयोग के कार्यालय का पता लिखेंगे। विषयवाद संख्या इतना में दिनांक इतना को इतना बजे अपराह्न की सुनवाई में अपना पक्ष देते प्रतिवेदन देते हुए अपना पक्ष रखने के संबंध में अपना नाम बनाम में जो भी लोक सूचना पदाधिकारी हैं उनका पद और कार्यालय का पता पिन कोड सहित अवश्य लिखेंगे। महाशय, मैं प्रवीण कुमार शर्मा अपना पूरा पता लिखेंगे। सविनय निवेदन पूर्वक कहना चाहता हूँ कि पहला में मैं सूचना अधिकार के तहत प्रपत्र को दिनांक 22/4/2021 से मांग किया था, जिसे वरीय पुलिस अधीक्षक मधेपुरा द्वारा ज्ञापांक सॉरी भागलपुर द्वारा ज्ञापांक इतना दिनांक इतना से संबंधित क्षेत्राधिकार वाले लोक सूचना पदाधिकारी सह पुलिस अधीक्षक मधेपुरा को हस्तांतरित कर दिया गया था। लेकिन सूचना लोक सूचना पदाधिकारी सह पुलिस अधीक्षक मधेपुरा योगेंद्र कुमार द्वारा जानबूझकर वांछित सूचना उपलब्ध न करा कराकर ज्ञापांक इतना दिनांक इतना से वांछित सूचना अधोस्तरित कार्यालय से संबंधित नहीं है तथा कार्यालय अभिलेख में ऐसी सूचना उपलब्ध नहीं है कि मुझे सूचना दी गई थी। आप लोगों को जानकारी देना चाहता हूँ कि मेरे साथ एक घटना हुई थी जिसमें मेरा मोबाइल भी छीन लिया गया था और उल्टे ही उस घटना का कांड संख्या मुझ पर ही दर्ज करवा दिया गया था। इसलिए मैं अपने मोबाइल और मेरे परिवार के सदस्य पर किए गए झूठे कांड संख्या से संबंधित मोबाइल का tower location C D R F cafe का मैंने प्रमाणित प्रति की मांग किया था। मैंने भागलपुर पुलिस अधीक्षक कार्यालय को rti लगा दिया गया था, लेकिन कांड चूँकि मधेपुरा जिला से संबंधित था, इसलिए भागलपुर पुलिस अधीक्षक द्वारा इसे मधेपुरा पुलिस अधीक्षक को स्थानांतरित कर दिया गया था, लेकिन उन्होंने जानबूझकर मुझे सूचना प्रदान नहीं की। चलिए आगे आप लोग देखें लगातार बिना स्किप किए हुए। दूसरा, मैंने उपयुक्त वाद में तीन बिंदुओं पर शिकायत किया था, जिसे प्रमाणित करने का साक्ष्य मेरे पास है और मैं इसे आयोग के समक्ष रखने को तैयार हूँ। तीसरा, चूँकि मुझे जानबूझकर सूचना मांगने के कारण रतबारा ओपी आलमनगर कांड संख्या इतना में फंसाया गया, जबकि हत्या करने की नीयत से लूटपाट करते हुए मेरी हत्या करने का प्रयास कर गंभीर रूप से जख्मी कर दिया गया था। इस कारण मुझे वांछित सूचनाएं शीघ्र प्रदान करने की कृपा की जाए। चौथा, तत्कालीन लोक सूचना पदाधिकारी सह पुलिस अधीक्षक योगेंद्र कुमार का वर्तमान पता निम्नलिखित है। आयोग से लोक सूचना पदाधिकारी का वर्तमान पता पूछा जाता है। आप लोग भी पहले से ही इसकी जानकारी अवश्य रखें यदि आपने किसी लोक सूचना पदाधिकारी के खिलाफ शिकायतवाद दायर किया है तो। लोक सूचना पदाधिकारी सह पुलिस अधीक्षक, पुलिस अधीक्षक का कार्यालय, बेगूसराय, पिन कोड इतना। ये उस समय तत्कालीन लोक सूचना पदाधिकारी थे मधेपुरा के। अब उनका स्थानांतरण बेगूसराय में हो गया है, इसलिए मैं उनका वर्तमान पता यहाँ लिख रहा हूँ। शिकायत को प्रमाणित करने के लिए साक्ष्यों की सूची निम्नलिखित है। प्रपत्र क की छायाप्रति एक पेज, शुल्क की छायाप्रति एवं डाक रसीद की छायाप्रति मैंने एक ही पेज में उसे संलग्न कर दिया था, इसलिए एक पेज। तीसरा, तत्कालीन लोक सूचना पदाधिकारी द्वारा उपलब्ध कराए गए सूचना दो पेज। अतः श्रीमान से निवेदन है कि वांछित सूचनाएं उपलब्ध कराते हुए दोषी पर धारा बीस एक बीस दो के तहत कार्रवाई करते हुए मुझे हुई आर्थिक मानसिक क्षति के लिए धारा उन्नीस आठ बी के तहत मुआवजा भी दिलाने की कृपा की जाए। अपना हस्ताक्षर, मोबाइल और उसके साथ जो भी सूची बनाए हैं, जितने पेज होंगे वो संलग्न कर देंगे। प्रपत्र क सहित कुल सात पेज मैंने संलग्न किया है। इस प्रकार आप पुलिस अधीक्षक के खिलाफ भी।
अपने शिकायत वाद में अपना प्रतिवेदन देते हुए अपना पक्ष अवश्य रखें, जिससे आपको अपने वाद की सुनवाई में अपना पक्ष रखने में आसानी हो सके। इसे सुनवाई के एक सप्ताह, पंद्रह दिन, दस दिन पहले जितना दिन हो सके अवश्य ईमेल के माध्यम से, डाक के माध्यम से या आयोग में अवश्य जमा करवा दें। जय हिंद।